सो हेलो बच्चा लोग, welcome back again in EduGrown. I hope आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। तो यार class 9th का केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4 पढ़ रहे थे, that is last chapter of chemistry for class 9th, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ मैटर नाम है। प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में हमने काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें इस चैप्टर से रिलेटेड डिस्कस किया है। नाउ आज अपन एक रदरफोर्ड मॉडल के बारे में एक्चुअली डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने थॉम्सन मॉडल ऑफ एटम के बारे में देखा था। नाउ आज इस सेशन में हम रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम देखने जा रहे हैं। तो यार लेट नहीं करते हैं, चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे, सेशन को स्टार्ट करते हैं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए शुरू करते हैं। सो यार स्ट्रक्चर ऑफ एटम स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इस चैप्टर के quick revision notes, most important questions या एमसीक्यूज वगैरह कुछ भी चाहिए, एनसीईआरटी सॉल्यूशन वगैरह हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है, जरूर चेकआउट करना। EduGrown डॉट इन गूगल में जाकर सर्च करो या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप फॉलो अप कर सकते हो, ठीक है। सो, आज स्टार्ट करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम में रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम को डिस्कस, डिस्कस करने वाले। प्रीवियस लेक्चर में हमने थॉम्सन मॉडल को पढ़ा था। तो जो रदरफोर्ड थे उन्होंने भी एटम का एक मॉडल बना के दिया कि यार एटम कुछ ऐसा दिखता है, इसके अंदर यहाँ इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहाँ प्रोटॉन होते हैं, कुछ ऐसी चीजें इन्होंने मतलब बताई। अब क्या बताई वो भी आगे डिस्कस करेंगे। मतलब मॉड, एटम का मॉडल का मतलब मैं समझाना चाह रहा हूं, एटम का मॉडल यानी बताना कि कौन सा चीज कहाँ है, कैसा है, किस तरीके से है, क्या हो रहा है, उनका मूवमेंट क्या है, ये सब चीजें। तो इसी सब चीजों पे रदरफोर्ड ने भी एक एटम का मॉडल बना के दिया अपने तरफ से। तो देखते हैं। Now he experiment with a thin gold foil by passing alpha ray through it. तो इन्होंने ऐसे ही बना के नहीं दे दिया मॉडल, भैया इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, थॉम्सन जैसे नहीं थे, है ना। इन्होंने क्या किया, गोल्ड पतली सी गोल्ड की फॉइल ली, एक गोल्ड की थिन पेपर लिया, एकदम बहुत थिन, बहुत कम एमएम का, और उसमें से अल्फा रेस को पास कराया। अल्फा रेस यानी हाईली पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, अल्फा रेस को पास कराया। तो he expected that the gold atom will deflect the alpha particle. तो उन्होंने क्या एक्सपेक्ट किया था कि जो गोल्ड फॉइल है वो अल्फा रेस को डिफ्लेक्ट कर देगा, क्योंकि पॉजिटिव वो जो गोल्ड फॉइल है वो पॉजिटिव चार्ज होंगे उनके अंदर, तो जब हम पॉजिटिव चार्ज इसके अंदर भेजेंगे तो वो डिफ्लेक्ट कर देगा उसको। बट उनका जो एक्सपेक्शन, एक्सपेक्टेशन था वो गलत प्रूव हो गया, वो भी शॉक्ड, ये क्या हुआ। अब क्या क्या हुआ, क्या हुआ कि जब अल्फा एटम छोड़ा गया तो कुछ एटम्स गोल्ड फॉइल के बाहर चले गए, पार हो गए, कुछ किसी पर्टिकुलर एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए और कुछ तो पूरा 180 डिग्री पे ही डिफ्लेक्ट हो गए। देखो कुछ एटम्स क्या हो गए, पूरी तरीके से, सॉरी, कुछ अल्फा रेस पूरी तरीके से पार हो गया, एटम से, गोल्ड फॉइल से पूरी तरीके से पार हो गया। कुछ एटम्स जो हैं थोड़े से एंगल पे डिफ्लेक्ट हो गए और कुछ एटम्स को आप देखोगे वो थोड़ा ज्यादा एंगल पे डिफ्लेक्ट हो गए, और कुछ तो ऐसे थे भाई, कुछ तो ऐसे थे कि या इधर से आए और यहीं पे वापस चले गए।
है ना। तो ये चीजें, ये तीन इनको ऑब्जर्वेशन देखने को मिला और इन तीन ऑब्जर्वेशन के बेस पे रदरफोर्ड ने कुछ एज कुछ अपने पॉइंट्स रखे जो कि काफी इंपॉर्टेंट होता है, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो एक्सपेरिमेंट के बारे में बता रहे हैं, तो ये देखो इन्होंने क्या किया, एक डिटेक्टर लगाया, है ना, इस तरीके का सर्कुलर एक डिटेक्टर लगाया, इस तरीके के आप देख सकते हो, पिंक कलर से आपको दिख रहा है सर्कुलर डिटेक्टर। इसके बीच में गोल्ड फॉइल रखा, थिन गोल्ड की एक पेपर लगाई। नाउ यहाँ पे एक रेडियो एक्टिव सोर्स लिया, इस रेडियो एक्टिव सोर्स में जब इसको स्टार्ट किया तो इससे काफी बीम, अल्फा पार्टिकल की बीम निकली जो टकराई। टकराने के बाद क्या हुआ, और अच्छा ये जो डिटेक्टर था ना, इस डिटेक्टर में अंदर फ्लोरेसेंट की कोटिंग की गई थी। अब हम जानते हैं फ्लोरेसेंट की कोटिंग में अगर कोई भी एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन या कोई भी पार्टिकल टकराएगा तो वो चमकेगा। तो जब ये रेडियो एक्टिव सोर्स अल्फा पार्टिकल की बीम स्टार्ट की गई तो इन्होंने देखा कुछ बीम तो स्ट्रेट चमक रही थी, यहाँ पे, यहाँ पे चमक रही थी, बट कुछ कुछ बीम इधर साइड में चमक रही थी, यानी वो इधर से कुछ एंगल पे डिफ्लेक्ट हुआ होगा, कुछ इधर चमक रहा था इधर पे, और कुछ तो पता ही नहीं चल रहा, मतलब हो रहा होगा कुछ इधर बैक की तरफ भी आ जा रहे थे, मतलब इधर कहीं भी कुछ दिख रहे थे इनको, इधर कहीं, इधर कहीं भी दिख रहे थे। तो ये सब चीजों के बाद वो शॉक्ड हो गए। उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि सारी की सारी रेज इधर ही आ जाएगी, इधर के ही, बट नहीं हुआ ऐसे। बहुत सारे अल्फा पार्टिकल पार कर गए, बहुत रिफ्लेक्ट हो गए ये सब। आप इस फिगर को देख सकते हो, ये देखो ये अल्फा पार्टिकल आया, कुछ अल्फा पार्टिकल तो पूरी तरीके से हो गया, कुछ डिफ्लेक्ट कर गया, कुछ पर्टिकुलर किसी एंगल पे डिफ्लेक्ट हो गया, है ना। इस फिगर को आप बहुत अच्छे से देखोगे तो एनिमेटेड आपको ये सब चीजें दिख रही होंगी। क्लियर? नाउ नेक्स्ट है यार, जब ये चीजें देखें, जब उन्होंने देखा कि अल्फा पार्टिकल गन से ये हमारा गोल्ड फॉइल हुआ, ये हमारा सर्कुलर डिटेक्टर हो गया, ये जब रेस डाले, कुछ रेस तो सीधे चले गए, कुछ रेस तो साले इधर इधर भाग रहे थे, है ना। देखो कुछ देखोगे कुछ रेस यहाँ पे बैक चले गए, दिखेंगे कुछ रेस तुमको पीछे में स्ट्राइक करते हुए, कुछ रेस इधर स्ट्राइक कर रहे हैं, इधर स्ट्राइक कर रहे हैं, इधर स्ट्राइक कर रहे हैं, है ना। तो ऐसा क्यों हो रहा है, इस चीजों को कुछ पॉइंट को देख के उन्होंने कुछ चीजें बोली थी। क्या ऑब्जर्व किया था जरा देखते हैं भाई, उन्होंने क्या चीजें ऑब्जर्व किया था। तो पहला था कि alpha particle which had high speed moved straight through the gold foil. पहला उनका पॉइंट क्या ऑब्जर्वेशन ये था कि जो अल्फा पार्टिकल जो बहुत तेजी से जा रहे हैं वो गोल्ड फॉइल को पूरी तरीके से पार करके एकदम स्ट्रेट इधर की तरफ चमक रहे, स्ट्राइक कर रहे हैं, तभी तो ये चमक रहा है डिटेक्टर में। और इससे उन्होंने क्या पॉइंट बोला, atom contain a lot of empty space. तो इसके अकॉर्डिंग, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग, क्योंकि मोस्ट ऑफ जो अल्फा पार्टिकल हैं वो गोल्ड फॉइल को क्रॉस करके इधर की तरफ आ जा रहे हैं, मोस्ट ऑफ अल्फा पार्टिकल। तो इसको देख के इस उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला कि एटम के अंदर काफी सारा एम्प्टी स्पेस है, काफी सारी स्पेसेस हैं, चलो ठीक है। दूसरा उन्होंने बोला some particle got diverted by a slight angle. कुछ पार्टिकल्स जो हैं पर्टिकुलर देखोगे, ये देखो ये एंगल पे डाइवर्ट हो जा रहे हैं, इधर कहीं और कुछ इधर डाइवर्ट हो जा रहे हैं। तो ऐसा इसको देखकर उन्होंने क्या कंक्लूड किया कि positive charge in an atom are not occupying much of it space, है ना। क्योंकि यार अल्फा पार्टिकल जो निकल रहा है वो भी क्या है, कैसा है, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है। अब वो डिफ्लेक्ट हो रहा है तो पक्का किसी ना किसी पॉजिटिव चार्ज से ही टकरा रहा होगा तभी डिफ्लेक्ट हो रहा होगा, है ना, उसके टॉप एंगल पे लग रहा होगा इस तरीके से तभी डिफ्लेक्ट हो रहा होगा। अब क्योंकि अगर ये मान लो पूरा पूरा गोल्ड फॉइल जो है पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज होता तो हमारा जो रेज आता वो पूरा बैक चला जाता, एक भी पार ही नहीं होता, पूरा बैक चला जाता। बट क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे एटम में सिर्फ न्यूक्लियस में ही पॉजिटिव चार्ज होता है, यहीं पे पॉजिटिव चार्ज होता है, बाकी पूरा खाली रहता है स्पेस, उसमें इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। तो जब ये रेज हैं वो बाकी कहीं से रिफ्लेक्ट नहीं है, बट ऐसे जगह से थोड़ा सा एक एंगल लेके वो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो इस पर्सपेक्टिव से उन्होंने कंक्लूजन रखा कि यार कुछ ना कुछ एटम के अंदर कुछ ऐसा पॉजिटिव बॉडी है जो कि पूरे एटम में नहीं है बट कहीं कहीं है, है ना, ये उन्होंने कंक्लूड किया। फिर देखा कि ओनली वन आउट ऑफ 1200 पार्टिकल बाउंस्ड बैक, बारह हजार, सॉरी, बारह हजार पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल जब दागे गए, है ना, बारह हजार अल्फा पार्टिकल के गन जब चलाए गए, उनमें से एक दो शॉट ऐसे दिखे जिनमें क्या दिखे कि अल्फा पार्टिकल बाउंस बैक हो गए, पूरी तरीके से बैक ही आ गए। इस, इससे, इस पॉइंट से उन्होंने क्या कंक्लूड किया कि the positive charge are concentrated over a particular area of atom. अब इन्होंने इस चीज से क्या कंसंट्रेट किया कि यार जो पॉजिटिव चार्ज है इस एटम के अंदर, जो क्योंकि अल्फा पार्टिकल भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपल्सन करेंगे, है ना, तो इन्होंने कहा कि यार कुछ ऐसा जगह उस पूरे के पूरे एटम में कुछ ऐसा जगह है जहां पे पॉजिटिव चार्ज बहुत सारे हैं, उनका एक गण है, इसीलिए वहां पे जब हमारा कोई अल्फा पार्टिकल जा रहा है तो वो पूरा बाउंस बैक हो जा रहा है, पूरी की तरह 180 डिग्री पे बाउंस बैक हो जा रहा है। So the positive charge are concentrated, पूरे एटम में जो पॉजिटिव चार्ज है वो कहीं फैले नहीं है, कहीं एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड है। तो ये कुछ ऑब्जर्वेशन से उन्होंने कुछ कंक्लूजन निकाला जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया। आई होप कुछ चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। ये पॉइंट को बहुत अच्छे से लिखना, उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया और उससे उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। राइट शॉर्ट नोट एंड रदरफोर्ड में पूछ दिया जाता है, ठीक है। आगे देखोगे, thus Rutherford gave the nuclear model of atom based on experiment which suggested. तो उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया गोल्ड फॉइल के साथ, उस गोल्ड फॉइल में जो चीजें उन्होंने ऑब्जर्व किया, और उससे जो कंक्लूजन निकाला उसको ही अपने एक्सपेरिमेंट में लिखें। सो एटम कंटेन, पहला क्या उनका कहना था कि atom contain a lot of unoccupied space. Atom के अंदर काफी सारे ऐसे स्पेस हैं जहां पे कुछ है ही नहीं, बल्कि आगे चल के हमको समझ में आया कि सही बात है यार, एटम बहुत स्पेस खाली है। Now there is a heavy positive charge substance जो है present centre of atom, atom के सेंटर पे कहीं पे कंसंट्रेट है जहां पे पूरे के पूरे पॉजिटिव चार्ज वाले प्रोटॉन चार्ज भरे हुए हैं, कहीं सेंटर पे, पूरे में नहीं है ना। पूरे में होते तो जो पर्टिकुलर थोड़ा सा एंगल जो डाइवर्ट दिख रहा था वो नहीं दिखता, वो पूरा ही दिखता, बट वो एंगल भी हमको दिख रहा था थोड़ा बहुत डाइवर्टिंग, तो उससे समझ में आया कि पूरे में तो पॉजिटिव चार्ज नहीं है, बट कहीं एक जगह पे यानी सेंटर पे कहीं ना कहीं पॉजिटिव चार्जों का एक गढ़ है, ठीक है। अगला है the nucleus contain an equal amount of positive and negative charge. ये तो भाई जे जे थॉम्सन ने कहा था, तो इसके अकॉर्डिंग फिर उन्होंने कह दिया, कह दिया कि इलेक्ट्रॉन तो आसपास घूम रहे होंगे, पॉजिटिव चार्ज जो है वो कहाँ है भाई, सेंटर पे है। तो the nucleus contain an equal amount of positive and negative charge. अच्छा, इनको ये उस टाइम तक पता नहीं था कि इलेक्ट्रॉन आसपास घूम रहे हैं, उनको लगा कि जो बीच वाला पार्ट है ना उसी में पॉजिटिव चार्ज भी है और उसमें भी इलेक्ट्रॉन भी हो, उसी में हो सकते हैं। उनका गेस था ये चीज, क्योंकि उनको भी पता नहीं था कि इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। उनको तो लगा कि भाई सेंटर पे ही जो है, सेंटर में आसपास तो खाली स्पेस है, है ना। तो इससे उन थॉम्सन से थोड़ा इंस्पायर होकर उन्होंने बोल दिया कि प्रोटॉन और जो इलेक्ट्रॉन है दोनों इक्वल अमाउंट में है। इलेक्ट्रॉन, उसके बाद इन्होंने आगे चल के जब एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा और आगे बढ़ा तो इन्होंने एक चीज और बोला कि electron revolve round the nucleus in well defined orbit. वाह भाई, आगे चल के इन्होंने ये भी बोल दिया कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कहीं सेंटर में नहीं, बल्कि वो एटम के, एटम के अंदर एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में, सबका एक अपना उस ऑर्बिट में वो रिवॉल्व कर रहे हैं, अपने अपने ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं। जैसे अर्थ है, अर्थ की एक ऑर्बिट है, वो अपने ऑर्बिट पे ही रिवॉल्व करता है। मरकरी का अलग ऑर्बिट है, वेनस का अलग ऑर्बिट है। अगर सबका एक ही ऑर्बिट होता तो ऐसा होता कि किसी ना किसी दिन हमारा ग्रह आपस में टकरा जाते, इसलिए टकराते क्योंकि सबकी अलग ऑर्बिट है, इसकी ये ऑर्बिट है, इसकी ये ऑर्बिट है, इस तरीके से, है ना, लाइक that. तो इसी तरह इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के आसपास रिवॉल्व करते रहते हैं। ये सन और प्लेनेट के आ, से इंस्पायर होकर इन्होंने ये चीज कहा था, है ना, उनकी एक पर्टिकुलर ऑर्बिट है। Now size of nucleus is very small compare to size of atom. ये चीज भी उन्होंने कहा था कि एटम की जो, एटम की जो साइज होती है और जो न्यूक्लियस की साइज, देखो एटम इतना बड़ा है और इसमें न्यूक्लियस इतना छोटा, उसके कंपेयर में न्यूक्लियस काफी छोटा होता है, है ना। ये देख सकते हो ये इलेक्ट्रॉन अपने पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूम रही है, इसीलिए तो कभी टकराती नहीं आपस में इलेक्ट्रॉन्स, है ना। और ये बीच में न्यूक्लियस है जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन भरा हुआ है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है यार, रदरफोर्ड मॉडल के ड्रॉबैक्स क्या निकले हैं।
अनस्टेबिलिटी, ये एटम की स्टेबिलिटी पे बात नहीं कर पाए। जो रदरफोर्ड थे उन्होंने एटम की स्टेबिलिटी पे बात नहीं किया कि एटम किस तरीके से स्टेबल है। भाई तुमको एटम दिख रहे हैं ना, वो क्यों स्टेबल है, स्टेबिलिटी पे वो कुछ बता ही नहीं पाए। तो देखो अकॉर्डिंग टू रदरफोर्ड, रदरफोर्ड के अकॉर्डिंग क्या चीजें था कि इलेक्ट्रॉन जो है वो रिवॉल्व करते रहते हैं न्यूक्लियस में एक वेल डिफाइंड ऑर्बिट में, but electron being charge particle, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक चार्ज पार्टिकल है तो वो क्या करेगा, अपनी एनर्जी को लूज करेगा एंड फाइनली वो न्यूक्लियस के अंदर भस्म हो जाएगा। जैसे ये देखो, अगर क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक चार्ज पार्टिकल है, लोगों ने पूछा रदरफोर्ड से और उन्होंने इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि यार आपने बोला कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं न्यूक्लियस के आसपास एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में, चलिए हम मान लेते हैं इलेक्ट्रॉन क्या है सर, एक चार्ज पार्टिकल है। रदरफोर्ड ने बोला कि हाँ ये एक चार्ज पार्टिकल है। तो अगर ये चार्ज पार्टिकल है और वो मूवमेंट कर रहा है यानी वर्क कर रहा है तो उसकी एनर्जी कुछ ना कुछ लूज होगी, क्योंकि कोई भी बॉडी वर्क करेगी तो आप भी खाना खाते हो और फिर वर्क करते हो तो दोबारा भूख लगता है क्योंकि एनर्जी लूज हुआ तभी तो दोबारा भूख लगी है। तो जब वो इलेक्ट्रॉन मूव वर्क कर रहा है तो उसकी एनर्जी लूज होगी, तो जब उसकी एनर्जी लूज होगी तो मान लीजिए वो इस ऑर्बिट में था, फिर वो इस ऑर्बिट में आएगा, फिर इस ऑर्बिट में आ गया, फिर इस ऑर्बिट में आ गया, इस तरीके से एनर्जी कम होते होते वो फिर जाके क्या होगा, न्यूक्लियस में कोलैप्स हो जाएगा। ब्लैक होल जो आप कहते हो, हमारे अर्थ ब्लैक होल का भी कॉन्सेप्ट इसी से निकाला गया। हमारे अर्थ की भी अपनी एक एनर्जी है, मान लो वो एनर्जी खत्म होती गई और खत्म होती गई और सारे प्लैनेट्स हैं जाके सन, सन न्यूक्लियस हैं, सन में कोलैप्स कर गए। बट इस चीज को ऐसा काफी सालों से ऐसा तो हुआ नहीं है ना, तो न्यूक्लियर एटम पे भी यही चीज लागू किया गया। उस टाइम पर तक ये लोगों को ये रदरफोर्ड इसका जवाब नहीं दे पाए कि हाँ वो तो बात तो सही था कि अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, वो एक चार्ज पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल है, तो उसकी एनर्जी तो मूव होने पे लूज करेगी, तो वो फिर कोलैप्स क्यों नहीं हो जा रही है, एटम कुछ दिन बाद खत्म क्यों नहीं हो जा रहा है, कोलैप्स क्यों नहीं हो जा रहा है। तो रदरफोर्ड बेचारे नहीं बता पाए, इस क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाए, है ना। So this will make atom highly unstable. अगर ऐसा कुछ होता है, एनर्जी लूज होते फिर एटम तो अनस्टेबल हो सकता है, एटम फट जाए, है ना। So this was the major drawback of Rutherford which was unexplained by him. वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए। To overcome drawback of Rutherford model, Niels Bohr आए रदरफोर्ड के इस चीज को एक्सप्लेन करने के लिए कि, कि एटम की जब इलेक्ट्रॉन जो है उनकी एनर्जी लूज होगी तो वो कोलैप्स हो जाएँगे, इस चीज को और अच्छे से इसका जवाब जो रदरफोर्ड नहीं दे पाए थे, इसका जवाब देने के लिए नील बोर, 1912 की बात है, नील बोर एक साइंटिस्ट आए जिन्होंने इसी रदरफोर्ड के मॉडल को थोड़ा सा मॉडिफाई किया और उसके बेस पे उन्होंने इस क्वेश्चन का जवाब दे दिया कि क्यों कोई जो इलेक्ट्रॉन है न्यूक्लियस के आसपास जो रिवॉल्व करता है पर्टिकुलर उसकी एनर्जी लूज ही नहीं होती है, है ना, वो आकर कोलैप्स होता ही नहीं है, होगा ही नहीं कभी जिंदगी में कोलैप्स, क्यों नहीं होगा, इसका जवाब दे दिया। Now Maxwell, Maxwell has suggested that the theory according to which if any charge particle move in a circular motion, कोई भी चार्ज पार्टिकल अगर एक सर्कुलर मोशन में मूव करता है देन वो क्या करेगा, एनर्जी को रेडिएट करेगा।
So if electron start moving in a circular motion around the nucleus, they would also radiate some energy which would decrease at the speed of electron. As the result, they would fall into the nucleus because of its high positive charge. Nucleus positive charge ज्यादा है तो वो तो नेगेटिव वाले को अट्रैक्ट कर लेगा। जैसे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम हुई तो न्यूक्लियस उसको तुरंत खा जाएगा, तुरंत कोलैप्स कर लेगा, क्योंकि प्लस अट्रैक्ट माइनस, है ना। तो इस चीज को रदरफोर्ड तो नहीं बता पाए, बट नील बोर जो अगले साइंटिस्ट आएंगे उन्होंने एक अलग अपना एटॉमिक मॉडल दिया और उन्होंने बताया, इसका रीजन बताया कि क्यों कोई इलेक्ट्रॉन कोलैप्स नहीं हो सकता है। वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप रदरफोर्ड का ये जो मॉडल है आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.